यही तो हम बार बार कह रहे हैं कि ये कोर्ट का काम है कि वो किसको बेल देगा, किसको बेल नहीं देगा। तो अब तो बेल मिल गई उनको, हालांकि मिली बेल है, वो शराब घोटाले से रिहा नहीं हुए हैं, लेकिन उत्सव ऐसा <laughs> मना रहे हैं लोग जैसे लगता है कि पूरे शराब कांड से बरी हो गए। सशर्त, शर्त के साथ उनको कोर्ट ने बेल दिया है, केस चल रहा है और बेल एक प्रक्रिया है जिसमें जब भी कोर्ट को लगे तो दे सकते हैं। और मुझे जहां तक लगा कि ईडी ने इस बेल को अपोज नहीं किया, पहला इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरा कि कोर्ट ने कहा है कि आप इस मुद्दे पे अभी आपको कुछ बोलना नहीं है, विद कंडीशन ये बेल दी गई है। तो भी हम तो इस बात से खुश हैं कि शायद ये लोग अब ये नहीं कहें कि भाजपा जेल में भेजती है। जेल में डालना और बेल देना दोनों कोर्ट का काम है। हम कोर्ट के हर निर्णय का स्वागत करते हैं, लेकिन केस चल रहा है, सभी लोग अंदर हैं जो वो लोग इस जांच में अपनी पूरी भूमिका निभाएंगे। किसी का मोबाइल लॉस हो गया हो तो भी बताएगा, किसी का मेमोरी लॉस हो गया हो तो भी आप वापस आना चाहिए, और मोबाइल का पासकोड क्या है ये तो अब याद हो जाना चाहिए। और मुझे लगता है कि दिल्ली के लोग जो सबसे ज़्यादा दुखी हैं कि 10 साल में arvind kejriwal ने दिल्ली को कहीं का नहीं छोड़ा। बुजुर्गों का पेंशन बंद, झुग्गी का सारी सुविधा बंद, टूटी सड़कें, किसी गरीब का राशन कार्ड नहीं, यमुना जी गंदी, हवा गंदी, दिल्ली के गलियों में जाइए तो टूटी गलियां, नाले बजबजाते। इसका निर्णय कौन करेगा, इसकी भरपाई कौन करेगा, ये दिल्ली की जनता पूछ रही है। और मुझे लगता है अब उसकी आशा बीजेपी से है।